टीचर नहीं है तो फिर क्या करोगे तो हम इस टेक्नलोजी के माधिन से सीख सकते हैं थोड़ी दिर में खेलने जाने के लिए मन कर जाएगा तो यह टेक्नलोजी वाले को बीच बीच पे कहना पड़ेगा ध्यान रखो शामने देखो बाते मत खरो ऐसा कहना पड़ेगा ना चाबाज आज़ा आपको कौन सा सब्जेक्ट पसंद है और आप चाहोगी कि इस प्रकार की टेक्नलोजी से वो सब्जेक्ट आपको पढ़ने के लिए मिल जाएग आपको इतनी छोटी आउयू में चश्मा आ गया है तो आप जरूर ज़्यादा पढ़ती होगी सर मेरा मन पसंद सायन से अच्छा उसको लगता है कि टेक्नलोजी से मज़ाएगा ज़्यादा अच्छी तरह से समझ पाओगे अब यह जैसे हाट के विश्य में अभी पढ़ाया अगर ऐसा नहोता और टीचर ने समझाया होता तो दिमाग में चित्र बनता कि हाँ यह कुछ ऐसा कह रहें टीचर नहीं नहीं बनता देखिए यह फर्क है टेक्नलोजी जिसका फाइदा हमारे देश के बच्चों को होने वाला है चलिए बच्चों बहुत-बहुत शुक्त आमना है आपको थेंक्यू सर्थ धन्यवाद करते हैं रिलाइंस जियों को और धन्यवाद हमारे मानने मुखे मंत्रिगन जो हमारे साथ जोड़े थे बच्चों को भी बहुत-बहुत धन्यवाद और बढ़ते हैं अगले यूज केस की तरफ यह यूज केस वोड़फोन आइडिया की तरफ से हैं हमारे कंस्ट्रक्शन वरकर्स की सेफटी पर केंद्रित हैं दिवी सजनो हम सभी जानते हैं कि नए भारत के निर्मान में हमारे कंस्ट्रक्शन वरकर्स एक बहुत ही महत्वपून भूमिकार निभाते आए हैं पसाथ-साथ उनकी सुरक्षा हमीशा से एक चिंदा का विश्य भी कहा है और इसी को एड्रेस करते हुए मधे नजर रखते हुए वोड़फोन आइडिया द्वारा डिजिटल ट्विन बनाकर दिल्ली मेट्रों की एक अंडर कंस्ट्रक्शन टनल में वरकर्स की सेफटी कैसे इंश्योर की जा रही है यह अब डिमोंस्ट्रेट हिया जाएगा मानेनी प्रधानबंती जी 5G द्वारा इस टनल का टूर भी कर पाएंगे और साथ-साथ वरकर्स से संबाद भी करेंगे तो आएए सबसे पहले इसकी तरफ देखते हैं एक फिल्म भारत का विकास आज नई उंचायों को छू रहा है और इस विकास को मजबूती देते हैं हमारे महनती वरकर्स जो दिन रात एक करके देश के इंफ्रस्ट्रक्चर को लगातार तेजी से आगे बढ़ा रहे हैं प्रधान मंत्री गती शक्ति और डिजिटल इंडिया योजनार